हेलो फ्रेंड्स, सभी को मेरा नमस्कार। आज हम लेकर के आए हैं सलवार की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो फ्रेंड्स, हमारा कुछ इस तरह से मैंने ये कपड़ा फोल्ड कर लिया है। तो एक बार हमने जब फोल्ड कर लिया, अच्छी फिनिशिंग के साथ इसको हम फोल्ड कर लेंगे। और फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरह से इसको अच्छी फिनिशिंग के साथ इसको फोल्ड करते हुए अब यहाँ से भी हम इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड कुछ इस तरह से करेंगे हम। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से हम इसको, अगर जितनी इसमें सुकड़न है, अगर इतनी आपके कपड़े में भी सुकड़न आ रहे हैं तो पहले इस्त्री कर लीजिए, यानी कि प्रेस कर लीजिए। हम इसकी जो लंबाई रखूँगी मैं उसी के अकॉर्डिंग यहाँ से मैं जो लंबाई रख रही हूँ, पहले मैं इसको नाप लूँगी कि हमें कितनी लंबाई चाहिए। तो हमें लंबाई चाहिए इसमें बत्तीस इंच। तो हम बत्तीस बत्तीस इंच यहाँ की नाप लेंगे सारे को, पूरे को बत्तीस ही बत्तीस इंच हम पहले नाप लेंगे ताकि हमें बत्तीस इंच कंप्लीट कर लेंगे। फिर उसके बाद हम बेल्ट निकाल लेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरह से पहले बत्तीस इंच इसमें नाप रही हूँ। तो मैं वहाँ से शुरू से लेकर डी एंड तक तो बत्तीस इंच मैंने इस तरह से नापा है। कुछ इस तरह से मैंने बत्तीस इंच बिल्कुल फाइनल कर लूँगी। बत्तीस इंच ही यहाँ से भी मैंने बत्तीस इंच नाप लिया है कुछ इस तरह से। तो मैं इसको बत्तीस इंच नापने के बाद फ्रेंड्स एक सीधी लंबी लाइन मैंने खींच ली है और यहाँ से मैं इसको कट कर लूँगी। यहाँ से मैंने ये कट कर ली हूँ, पार एकदम कट कर लूँगी जहाँ तक हमें निशान था हमारा, यानी कि कपड़ा था हमारा। तो फ्रेंड्स, ये जो मैं इस टाइम फोल्ड कर रही हूँ, ये मैंने फोल्ड किया है पाँच इंच। तो इसमें हमारी मोहरी बन जाएगी सलवार की, तो हम इसको पाँच इंच फोल्ड कर लेंगे। लेकिन मैं इसमें चारों कलियाँ अलग अलग नहीं करने की, दो कली इसमें ज्वाइंट रहने दूँगी और दो कली मैं अलग कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरह से इसमें मैंने लंबी लाइन भी खींच ली और इस तरह से मैंने इसको देखो निशान लगा लिया यहाँ पे। तो मैंने ये निशान भी लंबी लाइन से खींच लिया है, यानी कि इंची टेप के द्वारा मैंने इसको लाइन बना दी और यहाँ से मैं इसको कट कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरह से देखो कट कर लिया और इसको भी मैंने कट करने के बाद देखो पूरा फाइनल हो चुका हमारा, यानी कि कट। और जो हमारा ये फोल्ड हो रहा था मैंने इसको साइड से भी कट कर लिया। तो ये मैंने कट करने के बाद कुछ इस तरह से फ्रेंड्स ये हम जो इस टाइम रख रहे हैं, म्यानी के लिए रख रहे हैं, जिसमें हमारी म्यानी कट होएगी। तो ये मैंने इस तरह से देखो कली के साइड कली रख दी और जो मेरा फोल्ड हुआ है वो मोहरी के लिए है तो यहाँ से मैं मियानी काट दूँगी नौ इंच। लेकिन आप अपने अनुसार रख सकते हो, मैंने नौ इंच रखी है, मेरे परफेक्ट बैठेगी। और फ्रेंड्स ये जो इस टाइम है मेरे पास कपड़ा तो इसमें से मैं बेल्ट निकाल दूँगी और मोहरी के लिए भी निकाल लूँगी, यानी कि मोहरी भी और बेल्ट भी। तो इस इस तरह से फ्रेंड्स हमने ये फोल्ड कर लिया और फोल्ड करते हुए इस टाइम मैं 21 इंच बेल्ट निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स मैंने 21 इंच चौड़ाई में 9 इंच, चौड़ाई में मैंने 9 इंच रख ली और लंबाई इसकी इक्कीस इंच। तो मेरी सलवार होगी कंप्लीट कट के। अब हम चलते हैं मशीन के ओर, यानी कि मशीन पे किस तरह से हम कलियाँ जोड़ेंगे, यानी कि कली को जोड़ेंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम रख करके बताएँगे आपको कि हम किस तरह से कली जोड़ने जाएँगे। तो हमने ये उल्टे की साइड एक सीधी और एक दोनों सीधी साइड से ही रख दी और उल्टी उल्टी साइड से रहेगी, जिससे ताकि हमारी सिलाई उल्टे के साइड आ जाए। तो हम उस कली को तो इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, सीधी सिलाई लगा देंगे और इस कली को हम इस इधर की साइड रख करके यहाँ पे इस तरह से रख करके हम सिलाई लगा लाएँगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ भी सिलाई लगा देंगे, हम दोनों में सिलाई लगा लाएँगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैं सिलाई लगा के लाऊँगी और ये बेल्ट मैंने इस तरह से रख करके सिलाई लगा दूँगी और इस तरह से रख करके मैं इसमें सिलाई लगा दूँगी यहाँ पे और यहाँ पे भी। अब हम चलते हैं इसको सिल के लेकर आते हैं। देखो मैंने <clears throat> ये बना दी बेल्ट। तो मैंने बेल्ट कुछ इस तरह से बनाई, यहाँ को मैं कमरबंद डाल दूँगी। बहुत ही सिंपल और आसान है बेल्ट बनाना। तो फ्रेंड्स मैंने कुछ इस तरह से बेल्ट बना करके ये कंप्लीट कर लेती हूँ। तो मैंने कुछ इस तरह से ये सिलाई लग चला ली और इस सिलाई को हम इस तरह से चलाते जाएँगे। अभी हमने सिलाई तो हमारी कंप्लीट हुई, यानी कि बेल्ट हमारी कंप्लीट हुई। तो कुछ इस तरह से हमने इस पर सिलाई लगा दी। अब हम देखो यहीं पे मैंने ये कली भी ज्वाइंट कर ली और ये पार्ट भी कली भी दोनों को ज्वाइंट कर ली और इधर से भी मैं इस तरह से ही ले करके आई हूँ। तो अब हम उल्टे कली कली के साइड रखेंगे और पार्ट पार्ट के साइड देखो। तो हमारी ये कटी हुई कली दोनों एक साइड मैच खा गई।
अब हमने देखो मेच खा गई जब हमारी कलियाँ, यहाँ भी सिलाई लगा लाएँगे और इधर की साइड यहाँ भी सिलाई लगा लेंगे। तो जहाँ मैं अब जो ये सिलाई लगा के लाऊँगी, ये हमारी मियानी हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से हम पहले मशीन के ओर चलते हैं सिलाई लगाने। तो हमने कुछ इस तरह से सिलाई लगा के आएँगे। तो इस तरह से देखो हमने ये सिलाई लगा करके कंप्लीट कर दी और सिलाई लगा करके मैंने देखो कंप्लीट कर लाई हूँ। और फ्रेंड्स, ये जब मैंने सिलाई लगा के कंप्लीट करके लाई हूँ तो यहाँ देखो मेरी एक मोहरी ये बन चुकी है और एक मोहरी ये है। तो हमारी दोनों अलग अलग हो गए। हम यहाँ बीच में प्लेटें कुछ इस तरह से डालते जाएँगे और पीछे के साइड हम दो प्लेटें डालेंगे। तो कुछ इस तरह से देखो यहाँ पे मैं इसमें मैं आगे के फ्रंट के साइड ये कली जो जोड़ी मैंने तो ये फ्रंट के साइड रहेंगी और जिधर मैंने कली नहीं जोड़ी वे बैक के साइड रहेंगी। तो कुछ इस तरह से फ्रेंड्स मैंने ये कलियाँ जोड़ ली हैं और यहाँ मैं प्लेटें डालती जाऊँगी। बहुत ही आसान तरीके से मैं प्लेटें डाल दूँगी। बहुत सबसे आसान है प्लेटें डालना। कुछ इस तरह से मैं पहले दो चार प्लेटें इकट्ठी कर लूँगी डालने के लिए और फिर उसके बाद मैं मशीन चला दूँगी। कुछ इस तरह से ही मैं प्लेटें डालती जाऊँगी फ्रेंड्स। अभी मैंने यहाँ प्लेटें डाल ली हूँ कुछ इस तरह से सलवार की। और फ्रेंड्स ये प्लेटें मेरी कुछ इस तरह से डलती जाएँगी। तो मैंने ये प्लेटें डाल करके कुछ इस तरह से कंप्लीट कर ली है। अब हम तो ये प्लेटें मैंने कुछ इस तरह से डाल करके बिल्कुल फाइनल कर ली और ये मेरे बैक की साइड में दो प्लेटें डली हुई हैं। अब हम इधर की साइड से डाल लेंगे। पहले हमने इधर की साइड प्लेटें डाली, अब हम इधर की साइड से प्लेटें डाल देंगे। देखो इधर से हम प्लेटें डालते जा रहे हैं। इस तरीके से हम प्लेटें डालते जाएँगे। तो हमने इस तरह से ही प्लेटें डालते जाएँगे बहुत ही आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स ये प्लेटें मैंने डाल के कंप्लीट कर ली है। अब अब हमारी कुछ इस तरह से प्लेटें डाल के कंप्लीट हुई। अब हम डालेंगे कुछ इस तरह से हमने देखो अब हमारी प्लेटें कुछ इस तरह से डल गई। अब हम एक पैर की इस पर सिलाई लगाते जाएँगे ताकि हमारे प्लेटें निकले ना। तो यहाँ पे सिलाई लगा देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स मैंने कुछ इस तरह से सिलाई लगा दूँगी। अभी हमने सिलाई लगा करके यहाँ चारों साइड में हम सिलाई लगा देंगे। चारों साइड ही हम सिलाई लगा के ले आएँगे। तो फ्रेंड्स, ये सिलाई हमारी लगा के यहाँ पर कंप्लीट होने जा रही है। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरह से सिलाई लगा दी है। अब हम मोहरी की तैयारी करेंगे, यानी कि फोम लेंगे और कपड़ा लेंगे, उसमें हम मोहरी बना देंगे। तो मोहरी हम कुछ इस तरह से बनाएँगे। यहाँ पे मैंने ये कंप्लीट कर लिया है और यहाँ पे मैंने पक्के कर लिया। देखो, ये मैंने फोम लिया है और ये कपड़ा है। तो इसको हम इसी के बीच में रख करके सिलाई लगा देंगे कुछ इस तरह से। हमने इस तरह से सिलाई लगा देंगे। जितना हमारा फोम है उसी के अकॉर्डिंग हम, यानी कि हमें कितने चौड़े मोहरी बनानी है चौड़ाई में तो हम तीन इंच भी बना सकते हैं, चार इंच भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। जितनी आपको चाहिए आप अपने अनुसार रख सकते हो। लेकिन मैंने ये तीन इंच की चौड़ाई रखी है इस मोहरी की। तो इस तरह से हम सिलते जाएँगे बहुत ही सरल तरीके से फ्रेंड्स। तो हमने इस तरह से सिलते गए और सिलने के बाद हमने इसको कंप्लीट कर लिया। अगर आपको मेरी मोहरी का डिज़ाइन की वीडियो देखनी है और न्यू है तो जल्दी से जाइएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर न्यू डिज़ाइनर वीडियो आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरह से ये कटिंग कर ली और कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स मैंने कुछ इस तरह से कट करने के बाद अब देखो सीधे के साइड हम इसको रखेंगे और उल्टे के साइड इसको फोल्ड कर देंगे। बहुत ही सिंपल और आसान है मोहरी बनाना। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरह से रख दिया है और रखने के बाद अब हम सिलाई भी कर देंगे। ये सिलाई मैं कुछ इस तरह से कर दूँगी। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं सिलाई ये कंप्लीट हो जाएगी मेरी। एक पैर का हल्का कपड़ा लेते जाएँ अपना, ताकि हमारी सिलाई निकले ना। और फ्रेंड्स, मैंने देखो सीधे की साइड रख करके उल्टे की साइड मैंने इसको फोल्ड कर दिया और यहाँ से मैं सिलाई लगाती जाऊँगी। ध्यान रहे कि हमारी सिलाई नीचे की साइड उतरे ना और बिल्कुल किनारे किनारे हमारी सिलाई चलती जाए। उस चीज़ का हमें विशेष ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, हमारी ये सिलाई हो चुकी है। अब हम यहाँ पे भी सिलाई लगाते जाएँगे कुछ इस तरह से। यहाँ पे भी हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि हमारे फोम पे सिलाई चल रही है या नहीं, फोम से नीचे नहीं उतरनी चाहिए। तो हमारी मोहरी का डिज़ाइन लुक यानी कि ख़राब भी हो सकता है। तो हमें फोम फोम पर सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरह से फोम फोम पर सिलाई लगा करके अब हम एक पैर से कुछ ज़्यादा की लेंगे यहाँ पर, एक पैर से ज़्यादा इसलिए लेंगे क्योंकि हमें इसके बीच में डिज़ाइन निकालना है। और फ्रेंड्स, अगर आपको डिज़ाइन देखना ही है तो मेरे इस चैनल को डबल से, यानी कि दोबारा से बोल रही हूँ मैं, क्योंकि मैं इसमें मोहरी का डिज़ाइन नहीं दिखाऊँगी। अगर आपको डिज़ाइन देखना है पूरा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हाँ आपको मेरी हर न्यू डिज़ाइनर वीडियो मिलती रहे सिलाई से संबंधित। तो फ्रेंड्स, इस मोहरी का डिज़ाइन भी आपको दूसरी वीडियो में मिलेगा। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरह से ये वाला डिज़ाइन बस इतना ही निकाल देंगे, फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए ओके।